So hey guys, what's up and welcome back to Shailesh editing zone. जी हाँ दोस्तों, काफ़ी सारे भाइयों का कमेंट आ रहा था कि शैलेश भाई होली के ऊपर कोई ना फोटो एडिटिंग ट्यूटोरियल लेकर आओ जो कि काफ़ी सिंपल तरीके से ना एडिट किया गया हो। तो फाइनली दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको यही बताने वाला हूं कि आप इस टाइप की ना होली स्पेशल फोटो एडिट कैसे कर सकते हैं कुछ सिंपल स्टेप को गाइस फॉलो करके, और आपको इस वीडियो में पूरा मजा भी आने वाला है। तो गाइस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए गाइस इस वीडियो को हम लोग शुरू कर लेते हैं।
सो गाइस सिंपल से आपको Snapseed ऐप को ओपन करके सिंपल से प्लस की आइकन पे क्लिक करके आपको इस बैकग्राउंड को यहाँ से ओपन कर लेना होगा, जिसका लिंक गाइस मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ से जाके आप इसे इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस बैकग्राउंड को लेने के बाद सबसे पहले स्टेप में गाइस आपको ये करना होगा कि यहाँ पे मॉडल को ऐड करना होगा। तो सबसे पहले ऐड करने के लिए क्या करेंगे, इसी पेंसिल की आइकन पे गाइस क्लिक करेंगे और सिंपली ऐसे नीचे की ओर हम लोग चले जाएंगे और जाने के बाद यहाँ पे डबल एक्सपोजर के ऑप्शंस पे गाइस आपको क्लिक करना होगा, प्लस की आइकन, और जैसे ही गाइस क्लिक करेंगे तो यहाँ से एक गर्ल की फ़ोटो को हम लोग ले लेंगे और इसका भी लिंक गाइस मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसे लेने के बाद गाइस कुछ इस टाइप से इसे हम लोग एडजस्ट कर लेंगे अपने बैकग्राउंड के अकॉर्डिंग, और कर लेने के बाद सिंपल से आपको नीचे साइड में थ्री ऑप्शंस मिलेंगे। तो लास्ट वाले पे क्लिक करके इसकी ओपेसिटी को हंड्रेड करके सिंपली गाइज यहाँ से राइट क्लिक कर देंगे। और गाइज जैसे ही आप राइट क्लिक करेंगे तो कुछ इस टाइप की फ़ोटो आपकी यहाँ से देखने को मिलेगी। तो ऊपर साइड में क्रॉस तीर के आइकन पे क्लिक करना होगा, व्यू एडिट के ऑप्शन और डबल एक्सपोजर पे क्लिक करके यहाँ से ब्रश को ले लेंगे। और गाइज ब्रश को लेने के बाद इस ऑप्शन पे क्लिक करके साइज यहाँ से जीरो मिलेगा और सिंपल से गाइज आपको अपनी फ़ोटो को ऐसे जूम करके और अपने बॉडी को छोड़ के गाइज ऐसे साइड साइड से आपको इरेज कर लेना होगा। तो गाइज मैं फटाफट से कर लेता हूँ, आप लोग भी ये प्रोसेस कर लीजिएगा। और गाइज ऐसा सिंपल से आप लोगों को ऐड कर लेने के बाद सिंपली यहाँ से राइट क्लिक करके आपको यहाँ से बैक हो जाना होगा। और गाइज जैसे ही बैक होंगे तो कुछ इस टाइप की यहाँ से आपकी फ़ोटो देखने को मिलेगी। तो अगेन गाइज क्या करेंगे, अपनी फ़ोटो को हम लोग यहाँ पे ऐड करने वाले हैं। तो अपनी भी फ़ोटो को गाइज सेम ऐसे ही फटाफट से हम लोग ऐड कर लेते हैं। तो पेंसिल की आइकन पे गाइज क्लिक करेंगे, डबल एक्सपोजर के आइकन और प्लस पे क्लिक करके गाइज और सिंपली अपने फ़ोटो को यहाँ से लेके और कुछ इस टाइप से गाइज आपको एडजस्ट कर देना होगा यहाँ से। और कुछ इस टाइप से गाइज एडजस्ट कर लेने के बाद इसकी ओपेसिटी वाले आइकन पे क्लिक करके और इसकी भी ओपेसिटी को हंड्रेड करके सिंपली राइट क्लिक कर देंगे। और गाइस जैसे ही आप राइट क्लिक करेंगे तो कुछ इस टाइप की फ़ोटो आपकी यहाँ से देखने को मिलेगी। तो ऊपर साइड में क्रॉस तीर के आइकन पे क्लिक करेंगे, व्यू एडिट के ऑप्शन और डबल एक्सपोजर पे क्लिक करके यहाँ से ब्रश को लेके इस ऑप्शन पे गाइज आपको क्लिक कर देना होगा और साइज यहाँ से जीरो करके और सिंपल भी इसकी भी बैकग्राउंड को हम लोग ऐसे इरेज कर लेंगे। तो गाइज आपको ऐसे फोटो को तो पहले जूम करके और सिंपली ऐसे आपको ना अपने बॉडी को छोड़ के ऐसे इरेज कर लेना होगा। तो गाइज फटाफट से आप ये प्रोसेस कर लीजिएगा। मैं भी गाइज करके आप लोगों को आगे का फिर स्टेप बता देता हूँ कि कैसे आप लोगों को क्या करना होगा।
Hold me close till I get up. Time is barely.
और गाइज जैसे ही आप इस इस फोटो की बैकग्राउंड को रिमूव करेंगे तो कुछ इस टाइप की फ़ोटो आपकी देखने को मिलेगी। तो सिंपल से गाइज राइट क्लिक करके आपको यहाँ से बैक आ जाना होगा और जैसे ही गाइज बैक आएंगे तो कुछ इस टाइप की फ़ोटो आपकी यहाँ से देखने को मिल जाएगी। तो गाइज इसी पेंसिल की आइकन पे आपको क्लिक करना होगा और ऐसे ऊपर साइड में आपको आ जाने पे ना यहाँ पे एक सिलेक्टिव का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। तो सिलेक्टिव वाले पे क्लिक करके अगर आपका स्किन डार्क है तो कुछ इस टाइप से गाइज सिलेक्ट करके ब्राइटनेस को इंक्रीज करके नीचे के इसकी सैचुरेशन को थोड़ा सा डिक्रीज कर लेंगे। और ऐसे गाइस फटाफट से आप जहां जहां पे आपका स्किन डार्क है सेम यही प्रोसेस आप कर लीजिएगा। तो मैं भी गाइस कर लेता हूं, आप लोग भी कर लीजिएगा। और सिंपली गाइस यहाँ से आपको ऐसे कर लेने के बाद ऐसे सिंपली आके ना राइट क्लिक कर देना होगा और राइट क्लिक करते ही आपकी फेस यहाँ से कुछ इस टाइप की दिखने लगेगी गाइस। तो इसके बाद गाइस क्या करेंगे, फाइनली इसी पेंसिल की आइकन पे आपको अगेन क्लिक करना होगा। नीचे आके ना डबल एक्सपोजर के आइकन पे क्लिक करके प्लस की आइकन पे गाइस क्लिक करके एक हैप्पी होली की पी एन जी लेके ना गाइस ऊपर साइड में कुछ इस टाइप से इसे ऐसे लगा देंगे और लगाने के बाद बीच वाले पे क्लिक करके सिंपल से ऐड क्लिक करके सिंपली राइट क्लिक कर लेंगे। और राइट क्लिक करते ही गाइस कुछ इस टाइप की फोटो आपकी यहाँ से देखने को मिल जाएगी। तो गाइस क्या करेंगे हम लोग ना अगेन इसी पेंसिल की आइकन पे क्लिक करेंगे, डबल एक्सपोजर प्लस की आइकन और एक पी एन जी को गाइस लेके ना नीचे साइड में इस ऑप्शन पे क्लिक करके इसे हम लोग लाइटेन क्लिक करके और कुछ इस टाइप से नीचे साइड में शैडो टाइप में ऐसे लगा के राइट क्लिक कर देंगे। और जय हुई गाइस ये सारी प्रोसेस आप करेंगे तो आल टू आल आपकी पूरी फोटो कुछ इस टाइप की देखने को मिलेगी, जो कि देखने में काफ़ी औसम एंड फाड़ सी लग रही है। तो गाइस इस फोटो में थोड़ा सा हम लोग कलर ग्रेडिंग कर देते हैं, तब ये फोटो और ज़्यादा बॉम्ब लगेगी। तो पेंसिल की आइकन पे क्लिक करेंगे, ऐसे ऊपर साइड में गाइस आएंगे, ट्यून इमेज के ऑप्शंस पे क्लिक करके ऐसे नीचे साइड में आके इसकी सैचुरेशन को गाइज ऐसे हम लोग इंक्रीज कर लेंगे और नीचे आके इसकी अम्बाइंस को भी गाइज इंक्रीज करेंगे, हाईलाइट को डिक्रीज करके शैडो को थोड़ा सा इंक्रीज करेंगे और ब्लैक इसकी लास्ट वाले नंबर को थोड़ा सा डिक्रीज करके थोड़ा सा गाइज और राइट क्लिक कर देंगे। और जो ही गाइज ये सारी प्रोसेस आप करेंगे तो आल टू आल आपकी पूरी फोटो कुछ इस टाइप की देखने को मिलेगी।
तो ऊपर साइड में क्रॉस तीर के आइकन पे आपको क्लिक करना होगा, व्यू एडिट के ऑप्शन और ट्यून इमेज पे क्लिक करके यहाँ से ब्रश को लेके इस ऑप्शन पे गाइस क्लिक करेंगे, साइज यहाँ से जीरो मिलेगा और फोटो को गाइस जूम करके ना ऐसे आपको अपनी स्क्रीन पे से इस इफेक्ट को ऐसे रिमूव कर लेना होगा। तो गाइस फटाफट से आप ऐसे रिमूव करके सिंपली राइट क्लिक कर देंगे और यहाँ से आप बैक हो जाएंगे। तो फाइनल फोटो देख सकते हैं हम लोग का कुछ इस टाइप से मिलेगा। तो थोड़ा सा फेस को स्मूथ कर देते हैं, तो उसको भी करने के लिए पेंसिल की आइकन पे क्लिक करेंगे और ऐसे नीचे आ जाएंगे, पोर्ट्रेट वाले पे गाइस क्लिक कर देंगे तो ये और ये स्मूथ टू ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर लेगा और सिंपल से गाइज यहाँ से आप राइट क्लिक कर लीजिएगा। और ऐसे ही गाइज ये सारी प्रोसेस आप करेंगे तो ऑल टू वाला आपकी पूरी फोटो कुछ इस टाइप की देखने को मिलेगी, जो देखने में काफ़ी औसम एंड फास्ट लग रही है। तो गाइस फोटो को सेव करने के लिए डाउनलोड वाले ऑप्शंस पे क्लिक करके सिंपल एक्सपोर्ट क्लिक कर देंगे और हम लोग की ये फोटो गैलरी में सेव हो जाएगी। I hope guys आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो thanks for watching guys.